Everyone, welcome back to my channel. मैं हूं ANKITA PATHAK और आज मैं फिर एक नए रेसिपी के साथ आई हूं, यानी कि मैंने घर पर बनाए हैं एकदम restaurant style hakka noodles की रेसिपी। सो, मैंने सोचा क्यों नहीं मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूं कि मैं कैसे बनाती हूँ, यानी कि बहुत ही सिंपल वे में बनाती हूँ और बहुत ही ज़बरदस्त लगता है उसे खाने में। तो ज़्यादा देरी नहीं करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। Let's get started.
यहाँ पर मैं जो नूडल्स का यूज़ कर रही हूँ ये है hakka noodles और ये जो वाइट पैकेट में मिलता है ना, ये एकदम restaurant style होता है, यानी कि ये एकदम बारीक वाला नूडल्स होता है जो खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है। जस्ट because जो आप मोटा वाला यूज़ करते हैं उसका टेस्ट थोड़ा कम पसंद आता है मुझे, तो इसलिए मैं हमेशा ये बारीक वाला लेती हूँ और ये इजीली आपको कहीं पर भी मिल जाएगा, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना आप नूडल्स को। यहाँ पर मैंने ले लिया है कैप्सिकम, कैबेज और ये रहा दो बड़े प्याज पतले पतले कटे हुए लंबे लंबे, और ये रही तीन से चार स्लिट की हुई हरी मिर्च और ये रहा जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने रखा है स्प्रिंग अनियन को बारीक बारीक कट करके। तो अब हम यहाँ पे पानी को रख चुके हैं गर्म करने के लिए, जो पानी पाँच से सात मिनट पहले रख दिया था गर्म करने के लिए। तो यह हमारा पानी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो इस पानी में इस नूडल्स को डाल के बिल्कुल भी आपको इसे उबाल नहीं लाना है। जैसे ही आपने इसे नूडल्स को पानी में डाला, चाहे वो मोटा नूडल्स हो चाहे वो पतला वाला हो, आपको पाँच से चार मिनट में पानी को बंद कर देना है, क्योंकि वो फोर्टी या फिफ्टी परसेंट कुक हो जाएगा तो इनफ है हमारे नूडल्स के लिए, वरना ज़्यादा कुक हो जाएगा तो कढ़ाई में ये स्टिक हो जाएगा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऑयल, और ऑयल ऐड करने के बाद मैं इसे निकाल लूँगी। पहले मैं यहाँ पे चेक कर रही हूँ कि ये कुक हो गया है या नहीं, जितना मुझे चाहिए था। तो यहाँ पे ये उतना कुक हो चुका है। इसे तोड़कर आप बिल्कुल पानी में मत डालना, आप इसे एज इट इज़ डाल देना, ये लंबे लंबे बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब ये हो चुका है जितना हमें चाहिए। अब मैं इसे निकाल लूँगी। यस, अब मैं इसे निकाल रही हूँ और इसे निकाल के मैं स्टेनर पे रखने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने दूसरा वाला भी निकाल लिया और निकालने के बाद मैं इसे ठंडे पानी से चार से पाँच पानी से धोने वाली हूँ, जस्ट because इसके अंदर जितने स्टार्च है वो सब निकल जाएंगे। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन टेबलस्पून हमारा ऑयल, कोई भी ऑयल जिससे ये बिल्कुल भी आपस में चिपके ना। आप इस तरह से बनाएंगे तो आपका नूडल्स कभी नहीं चिपकेगा। इसका स्टार्च निकलना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो स्टार्च हमारे बॉडी के लिए भी अच्छा नहीं होता है। यस, तो देखो अब इसे हम छोड़ देंगे दस मिनट के लिए अच्छी तरह से ठंडा होने के लिए। यहाँ पे मैंने रख दी है कढ़ाई। आपके पास अगर बड़ी लोहे की कढ़ाई होगी तो आप उसमें प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छी बनती है। तो मैंने यहाँ पे रख दी है कढ़ाई। अब कढ़ाई में इस ऑयल को हम कर रहे हैं गरम और जैसे ही ऑयल हमारा गरम हो जाएगा हम उसमें ऐड कर देंगे सबसे पहले हमारा most important thing which is ginger and garlic paste. Yes, make sure कि आपको फ्लेम तेज़ रखनी है और सिर्फ इसका कच्चापन दूर करना है, इसे रेड बिल्कुल नहीं करना है, डार्क ब्राउन नहीं करना है, जस्ट आपको इसका कच्चापन दूर करना है, दैट्स इट. यस, और नूडल्स बनाते समय हमारी गैस की फ्लेम हमेशा तेज़ होती है और वो जल्दी जल्दी ही बन जाता है एकदम, क्योंकि स्लो करने में आपस में चिपकने का डर होता है। तो यहाँ पे जो हमारा लहसुन और अदरक का पेस्ट है वो अच्छी तरह से भून गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हमारी बड़ी तीन से चार हरी मिर्च। आप इसे ग्राइंडर में ग्राइंड भी कर सकते हैं, बट मैं इसे स्लिट करके डालती हूँ बिकॉज़ ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। फिर इसका तीखापन भी निकल जाता है। थोड़ा सा हम इसे भी कर लेंगे सौते। ओवर कुक आपको कोई भी चीज़ चाइनीज़ में कभी नहीं करनी है। यस, तो हमारा ये भी यहाँ पे रेडी हो गया है। और नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर रहे हैं हमारे प्याज बारीक कटे हुए। यस, तो अभी हम इसे भी गैस की फ्लेम तेज़ रखेंगे और फटाफट से इसे हम भून लेंगे। यहाँ पे हम इसे चला लेते हैं, नहीं तो नीचे लग जाएगा क्योंकि गैस की फ्लेम तेज़ है। यस, तो हमारा यहाँ पे प्याज हो चुका है और नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर रहे हैं, वैसे तो आप नूडल्स में अपनी सारी मनपसंद वेजिटेबल्स को ऐड कर सकते हैं, it's up to you totally. तो मैं यहाँ पे अब नेक्स्ट ऐड कर रही हूँ हमारा कैप्सिकम। यस, तो हमने कैप्सिकम को ऐड कर लिया। इसे भी हम आधा पका और आधा कच्चा रखेंगे, पूरी तरह से नहीं पकाएंगे। यस, तो मैंने इसे भी सौते कर लिया है अच्छी तरह से।
डन। एक बार हम अच्छे से फिर सौते कर लेंगे और नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर रहे हैं हमारा बारीक कटा हुआ कैबेज। और नूडल्स में ना आप जितना कैबेज डाल दो ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। इनफैक्ट वेजिटेबल्स ही बहुत अच्छे लगते हैं उसके अंदर नूडल्स से ज़्यादा मुझे। अब इसे भी हमें फटाफट से हाई फ्लेम में सौते करना है। यस, कितनी अच्छी लग रही है हमारी सब्ज़ी इसके अंदर। आप इसमें गाजर, कॉर्न, मशरूम, पनीर सब कुछ ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। और मैं यहाँ पे जो कटोरी है ना, मैं इसमें सारे सॉसेस को नीचे ही मिक्स कर लेती हूँ, क्योंकि जब हम सॉस को नूडल्स में मिक्स करते हैं तो वो अच्छी तरह से नहीं मिक्स होता है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ग्रीन सॉस, यानी कि ग्रीन चटनी, दो बड़े चम्मच। ये रहा रेड चिली सॉस। मैं सारी चीज़ें जनरली चिंग्स की यूज़ करती हूँ क्योंकि मुझे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। डार्क सॉस, जब आप इसे सच में ऐसे नीचे ही मिक्स कर लेंगे ना तो आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगा फिर। यस, एंड मिक्स इट अच्छी तरह से। अब इसे आपको ऐड कर देना है आपकी वो सब्जियों के अंदर। यस, तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। डोंट वरी, मेरी सब्ज़ी ओवर कुक नहीं हुई है। ये सॉसेस के कलर्स हैं। यस, तो हमने यहाँ पे ऐड कर दिया वन टेबलस्पून शेजवान चटनी, विच इज़ माय फेवरेट. मैं डालती ही हूँ नूडल्स में, मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत लोग ऊपर से खाते हैं बट मैं इसके अंदर भी एक चम्मच डाल देती हूँ, क्या होने वाला है। और मैं थोड़ा सा ना यहाँ पे हमेशा मैगी मसाला ऐड करती हूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगता है नूडल्स में ऐड करने पे। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना, टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं आता, इनफैक्ट टेस्ट हमारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अगेन सौते कर लेंगे। And lastly I am going to add again peri peri masala. काफ़ी मस्त फ्लेवर आता है इससे भी। हल्का सा ऐड कर देंगे, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। आपको लगेगा ये क्या ऐड कर रही है, बट ऑनेस्टली गाइस आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा लगता है ये ऐड करने के बाद। बस अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा लास्ट नूडल्स। आप नूडल्स देख रहे हैं कितना खुला खुला लग रहा है ना, तो आप भी उसका स्टार्च अच्छे से निकालना तो आपके नूडल्स भी बहुत अच्छे लगेंगे और बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे आपस में।
और नेक्स्ट हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं हमारा स्प्रिंग अनियन खूब सारा। ये भी नूडल्स में बहुत अच्छा लगता है। यस, अब हमें थोड़ा सा इसे अच्छी तरह से ऊपर से नीचे चला लेना है और गैस की फ्लेम को अब बंद कर देना है। यहाँ पे हमारा जो नूडल्स है वो तैयार हो गया है और यहाँ पे हमने इसे सर्व कर लिया है। तो गाइज़ मैं ऐसे बनाती हूँ एकदम इजी वे में नूडल्स। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, ऑल्सो शेयर करिए, Subscribe करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.